Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको टू थ्री ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी Frock बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए हमने 75 सेंटीमीटर फैब्रिक लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर योक के लिए हमने दो पीस ले लिए हैं। इसकी लेंथ 10 इंच है और चौड़ाई में ये 14 इंच है। अब हम इसको यहाँ पर डबल करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई हैं। शोल्डर हमें इसका 4.5 इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं। आर्म होल की लेंथ हमें इसकी 5.5 इंच रखनी है। यहाँ से हम इसको चकोर कर लेते हैं। अब इसमें हम गोलाई कर लेते हैं। नीचे की साइड से फिटिंग के लिए हम आधा इंच पर निशान लगाएंगे और इसको ऊपर तक तिरछा करते हुए मिला लेते हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, नेक का ये जो निशान लगा हुआ है ये हमें कट नहीं करना है, हमें इसका दूसरा नेक तैयार करना है। ये देखिए, नेक की चौड़ाई यहाँ से हमें टू इंच रखनी है और लेंथ में हमें इसको थ्री पॉइंट फाइव इंच रखना है। फ्रेंड्स, इसका नेक हम थोड़ा सा डीप बना रहे हैं जिससे इस Frock में स्टेप का लुक शोल्डर पर से आ जाए। अब हम इस नेक की भी कटिंग कर ली है। दोनों पीस यहाँ पर हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। एक पीस हम अलग कर देते हैं और एक पीस में से टू इंच का हम इसमें नेक कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर हमने ये स्ट्रिप ली है टू एंड थ्री इंच की। बीच से हम इसको टू इंच कटिंग कर लेते हैं और यहाँ पर रखकर हमें इसको लगा लेना है। ये हमने आर्म होल और नेक के लिए रेब की पाइपिंग ली है जिसकी चौड़ाई वन इंच है। फ्रेंड्स, पाइपिंग हमारी फुल रेब की होनी चाहिए। ये दो पीस हमने घेरे के लिए ले लिए हैं जिसकी लेंथ थर्टीन इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी सिक्स इंच है। एक साइड से हमें इसमें चुन्नटें डाल लेनी है और एक साइड से हमें इसका घेर फोल्ड करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसका बैक नेक तैयार कर लेते हैं। पट्टी को यहाँ पर हमें इसको रखना है और दोनों साइडों में इसके सिलाई लगा देनी है। अब बीच में हम इसके हल्का सा एक कट लगा लेते हैं। सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर हम एक सिलाई लगा लेते हैं। इसके बाद हमें इसको ऐसे फोल्ड करते हुए चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर पट्टी हमारी कितनी फिनिशिंग के साथ लगकर तैयार हो गई है। अब हम दूसरा शोल्डर का पीस ले लेते हैं और दोनों शोल्डर पर इसके सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए जिससे जब हम स्लीव्स या नेक में पट्टी लगाएं तो इसमें परेशानी ना हो। अब ये हमने आर्म होल में पट्टी लगानी है अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए। इसको हमें पट्टी को ढीला छोड़ना है, कहीं से भी हमें इसको खींचना नहीं है क्योंकि ये पट्टी हमें अंदर की साइड को फोल्ड करनी है।
और इसमें अंदर की सिलाई भी हमें बराबर लेनी चाहिए, जिससे हमारी पाइपिंग की शेप पट्टी बहुत अच्छी तरीके से लगकर तैयार होती है। हमें अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली पट्टी में हल्के हल्के से कट लगाने होते हैं, जिससे फैब्रिक अंदर की साइड को अच्छी तरीके से मुड़ सके। अब हम इसको डबल करके इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ लगकर तैयार होगी। ये यहाँ पर हमारी पट्टी लग गई है। अगर आपका अंदर की साइड को एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसको काट दीजिए और अगर कम है तो ऐसे ही फोल्ड कर दीजिए। ये देखिए, अब हमें पट्टी को इसको फाइनल सिलाई इसके ऊपर लगा देनी है। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी पट्टी मुड़कर तैयार हो रही है। ये देखिए, पट्टी यहाँ पर हमने लगा दी है नेक में और दूसरा आर्म होल में भी हमने पट्टी ऐसे ही अपनी लगाकर तैयार कर ली है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी इसमें पट्टी लग गई है। अब हम इसका नीचे का घेर तैयार करते हैं। सबसे पहले घेर में हम एक साइड में चुन्नटें डाल लेते हैं और इसको योक की चौड़ाई के बराबर हम कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसमें आप जिस तरीके से भी आप चुन्नटें डालना चाहती हो उसी तरीके से चुन्नटें डालकर इसको तैयार कर सकती हैं। अब यहाँ पर योग और घेरा एक साथ जोड़कर हम तैयार कर लेते हैं। दोनों पीस हमें सेम अपने ऐसे ही तैयार करने ले हैं। ये देखिए, योग और घेरा हमारा जुड़ गया है। दूसरा पीस भी हम अपना ऐसे ही तैयार कर लेते हैं। दोनों घेरे हमने लगाकर अपने तैयार कर लिए हैं। अब हम अपने फ्रंट के योग पर, जहाँ पर हमने ये घेरा और योग जोड़ा था, उस जगह पर हमें इस तरीके से लेस लगा लेनी है। फ्रेंड्स, ये रेशम की लेस है, बच्चों की चुभती नहीं है और ये ज़्यादा महंगी भी नहीं आ सकती आती है। इसको आप आसानी से लगा सकते हैं। अब यहाँ से वन इंच की दूरी करते हुए हम इस पर एक लेस और लगा लेते हैं। उसके बाद इस पर एक लेस और हमें लगानी है। यहाँ पर थ्री लेस हमें इस पर लगानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल बराबर दूरी मापते हुए हमें इस लेस को लगाना है। फ्रेंड्स, हमने इसमें बहुत हल्का सा और सिंपल सा समर के लिए डिज़ाइन बनाया है और ये बहुत खूबसूरत भी लग रहा है। इस तरीका Dress में, Frock में आप डिज़ाइन बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। इसी तरीके से काफ़ी प्यारे प्यारे से डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, जिसमें आपको Dress design और Frock design देखने के लिए मिल जाएंगे, जिनमें हमने step by step cutting and stitching भी बताई हुई है। आप चैनल पर से वीडियो देख सकते हैं। ये बो के लिए हमने फैब्रिक लिया है, इसको हम चारों तरफ सिलाई लगाते हुए एक साइड से हमें इस पर यहाँ पर थोड़ा सा छोड़ देना है, उसमें से हम इसको पलट लेते हैं। किसी भी चीज़ से हम इसके कोने निकाल लेते हैं। यहाँ खुले हुए हिस्से पर हम इसके सिलाई लगा देते हैं। अब यहाँ से एक साइड से हमें इस पर लेस रख लेनी है। अब लेस को हमें दूसरी साइड पर पलट लेना है। अब हम इसके इस साइड पर भी लेस को रख लेते हैं और इस पर सिलाई लगा देते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर वो हमारी कितनी प्यारी सी बनकर तैयार हो गई है। एक्स्ट्रा लेस हमने काट दी है और फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दी है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और सेंटर में इसके मार्क कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप हाथ की तुरपाई की सुई की मदद से भी इसमें चुन्नटें डाल सकती हैं और मशीन से भी चुन्नटें डाल सकती हैं। अगर आप मशीन से चुन्नटें डाल रही हैं तो आपको तीन से चार सिलाई इसमें लगा लेनी है, जिससे ये अच्छी तरीके से पक्का हो जाए और बीच का हिस्सा छोटा हो जाए। अब हम इसमें यहाँ पर लेस को ले लेते हैं। एक लेस हमें नीचे की साइड से छोटी रखनी है और एक लेस बड़ी रखनी है। बीच में हम इसको रखते हुए लेस पर सिलाई लगाकर इसको सेट कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये बो हमारी बन गई है। अब नीचे की साइड हमें इसमें लुप्पियाँ लगा लेनी है। फोर पीसीज यहाँ पर हमने ले लिए हैं, जिसकी चौड़ाई और लंबाई 2.5 इंच है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और यहाँ से इसमें गोलाई कर लेते हैं। दो पीस हम लेते हैं और इनको डबल मिलाते हुए नीचे की साइड से हम इसको सिलाई लगाकर पलट लेते हैं। दूसरा पीस भी हमें सेम अपना ऐसे ही तैयार करना है। अब हम इसको पलट लेते हैं और इसके ऊपर किनारे पर सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर सिलाई हमने लगा दी है। अब हम इसके यहाँ पर नीचे की साइड पर एक लेस लगा लेते हैं, जिससे इसकी डिज़ाइनिंग और भी ज़्यादा प्यारी हो जाएगी। फ्रेंड्स, आप इस Frock को कॉटन के किसी भी फैब्रिक में बना सकते हैं और आप इस Frock को प्रिंट में भी बना सकते हैं। जो उसमें प्रिंट हो उसी तरह की लेस आप ले लीजिए और सीधी पट्टियाँ भी इसमें लगा सकते हैं। अगर आप लेस नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसमें सीधी पट्टियाँ भी लगा सकती हैं। ये देखिए, लेस को हमने यहाँ पर बीच में रख लिया है और इसको अब हम पलट लेते हैं। ये देखिए कितना प्यारा सा यहाँ पर हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है।
अब हमें यहाँ पर Frock के एक साइड में इसको रख लेना है और बीच के हिस्से पर इसका बीच का हिस्सा ही रखना है और यहाँ पर रखते हुए हम इस पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये वो आप हाथ की सुई से भी यहाँ पर लगा सकते हैं और मशीन से भी लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी कितनी प्यारी सी डिज़ाइनिंग हो गई है। अब इसको हम डबल कर लेते हैं और साइड में इसके फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। नीचे तक हमें इस सिलाई को लगा लेना है। दूसरी साइड में भी हमें इसके फिटिंग की सिलाई ऐसे ही लगा लेनी है। दोनों साइड में हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब हम इसका घेर फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इसको अपनी बेबी को पहनाकर उसके हिसाब से भी कम या ज़्यादा घेर इसका फोल्ड कर सकती हैं। जितनी लेंथ Frock की आपको अच्छी लगती हो आप इसको छोटी भी कर सकती हैं लेंथ में और थोड़ी ज़्यादा भी घेरा फोल्ड कर कर, कर सकती हैं। इसी तरीके से हमें चारों तरफ घेरे पर इसके सिलाई लगा देनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर Frock हमारी कितनी प्यारी सी बनकर तैयार हो गई है। नीचे का डिज़ाइन भी इसका लुप्पी का बहुत प्यारा लग हो गया है और Frock बैक साइड से ये हमारी इस तरह से है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।